जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel. और ज़्यादा महत्व बढ़ जाता है। वैसे भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं कहा है कि जो व्यक्ति एकादशी का व्रत करते हैं, भगवान उनकी सभी मनोकामनाएँ पूरी कर देते हैं। एकादशी वाले दिन सुबह स्नान करें। स्नान करने के बाद में सूर्यदेव को अर्घ देना चाहिए। ओम सूर्य नमः, भास्कराय नमः, आदित्य नमः आदि मंत्रों को बोलते हुए भगवान सूर्यदेव को अर्घ दें। उसके बाद में भगवान विष्णु के सामने दीपक जलाएँ, उनके सामने फल, फूलमाला आदि अर्पण करें और हाथ जोड़ करके विनती करें। हाथ में जल लेकर के संकल्प करना चाहिए कि प्रभु हमारी यह मनोकामना पूरी हो जाए। उसके बाद में आपको भगवान के सामने ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। भगवान के सामने दीपक जलाने मात्र से ही सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। जो व्यक्ति इस दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करते हैं, उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन केले का फल भगवान के सामने अर्पण करें, साथ ही तुलसी के पत्ते भगवान के सामने अर्पण करें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। इस दिन जो व्यक्ति भगवान को तुलसी पत्र अर्पण करते हैं, आंवला अर्पण करते हैं, उनकी सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। इस दिन भगवान के सामने दीपक जला करके बृहस्पतिवार की कथा का श्रवण भी करना चाहिए। यह भी अधिक शुभ माना जाता है कि बृहस्पतिवार के दिन एकादशी का होना, यानी बृहस्पतिवार के दिन भगवान विष्णु की पूजा होती है। एकादशी का व्रत में भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है। और आप सभी जानते हैं कि बृहस्पतिवार की पूजा करने से पुत्र धन प्राप्ति का योग बन जाता है, हर प्रकार की मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। उसमें भी अगर जो व्यक्ति एकादशी के दिन भगवान विष्णु के पूजन करते हैं, संतान गोपाल मंत्र का जाप करते हैं, उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। एकादशी के दिन आपको निम्न उपाय करने चाहिए। सबसे पहला उपाय है कि सूर्यदेव की पूजा का। सूर्यदेव की पूजा के बाद में फिर आपको भगवान विष्णु का पूजन करना चाहिए। भगवान विष्णु के सामने आप घी का दीपक जलावें, तुलसी के पत्ते अर्पण फल अर्पण करें और फिर वहीं पर बैठ करके संतान गोपाल मंत्र का जाप करना चाहिए। इससे भगवान प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। तीसरा जो उपाय है वह है भगवान शिव की पूजा का। एकादशी वाले दिन भगवान शिव की पूजा का भी विशेष महत्व है। जिस प्रकार से हम भगवान विष्णु का पूजन करते हैं, उसी प्रकार से भगवान शिव का पूजन भी करना चाहिए। इससे भगवान विष्णु शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं, मनवांछित फल प्रदान करते हैं। भगवान को पंचामृत से स्नान कराएँ, उसके बाद में आप उनको भोग लगाएँ, भोग अर्पण करें, एकादशी कथा का श्रवण करें। चौथा जो उपाय है इस दिन गौमाता की पूजा का। एकादशी के दिन जो व्यक्ति गौमाता का पूजन करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। आ रही सारी अड़चने, रुकावटें दूर हो जाती हैं। प्रत्येक कार्य में अगर आपको असफलता मिल रही है या आपका, आपकी मनोकामना पूरी नहीं हो पा रही तो आपको एकादशी के दिन हवन ज़रूर करना चाहिए। या छोटा सा ही हवन कर लें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः बोल कर या कृष्णाय वासुदेव हरे परमात्मा प्रत्यक्लेशनाशाय गोविंदाय नमः। ओम नमः शिवाय आदि मंत्रों से भगवान के सामने हवन करना चाहिए। इसका विशेष महत्व है। भगवान कृपा से हर प्रकार के मनोरथ पूरे हो जाते हैं, हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। जो व्यक्ति एकादशी के दिन ये निम्न उपाय करते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबा के ऑल को दबा दें हर वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। जय श्री कृष्ण।